hello friends, कई बार ऐसा होता है कि हमारा custard बनाने का मन करता है, मगर हमारे पास घर पे custard पाउडर नहीं होता। मैंने सोचा क्यों ना हम ऐसा एक रेसिपी शेयर करें जो आप सबको बहुत पसंद आएगी। ये देखिए, आज हम बनाएंगे विदाउट custard पाउडर से। उसके लिए हमने ये दो ब्रेड लिया है। ये देखिए, ब्रेड के किनारे काट देंगे चाकू से और इसका बीच का जो हिस्सा है वो ले लेंगे। सिर्फ दो ब्रेड की हमें ज़रूरत है। वो देखिए, दो ब्रेड लेके हम उसको तोड़ लेंगे और ये ग्राइंडर जार में डाल के इनका पाउडर बना लेंगे, ब्रेड क्रम्स की तरह बना के उसको रख लेंगे हम। देखिए, फिर एक गैस जलाया और एक पैन, इसमें दो कप दूध लेंगे। ये 500 ml के करीब दूध है। इसको हमें सिर्फ गाढ़ा करना है, एक अच्छी सी रबड़ी बनानी है। इसमें one fourth cup milk powder डाला है, इसको भी अच्छे से उसमें मिक्स कर देंगे, कोई भी इसमें लम्स नहीं रहना चाहिए। इसके बाद ये देखिए, चीनी ले ली है, वन फोर्थ कप ही इसमें चीनी है। आप अगर कम डालना चाहें तो थोड़ा सा कम भी कर सकते हैं, वैसे इससे मीठा एकदम परफेक्ट होता है। ये देखिए, थोड़ा इलायची पाउडर डाल दिया है टेस्ट के लिए और थोड़ा केसर डाल दिया है। अगर आपके पास नहीं हो तो कोई बात नहीं, आप एक चुटकी थोड़ा हल्दी डाल सकते हैं, जिससे कलर हल्का सा येलो आ जाएगा और टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इसे इसको मिला के कर लेंगे। इसके बाद ये देखिए, ब्रेड डाल दिया है, जो हमने ये पीसा था ये वो ब्रेड है, इसको उसमें डाल के और पूरा चला देंगे ताकि अच्छी तरह से ये उसमें मिक्स हो जाए और बहुत ही अच्छा ये custard पाउडर तैयार होने वाला है। ये देखिए, थोड़ा सा फूड कलर डाल दिया है मैंने ताकि इसका कलर येलो बहुत अच्छा दिखे। आप इसको डालना चाहें तो डालें, नहीं डालना चाहें तो कोई बात नहीं है। और इसको बन जाने के बाद इसको थोड़ा ठंडा कर लें, फिर फिर जब ये रूम टेम्परेचर पे आ जाएंगे फिर फ्रिज में इसको रख देंगे थोड़ी देर, जिससे ये ठंडा हो जाएगा। इसके बाद में हम देखिए ये कपकेक ले लेंगे। ये इसका रेसिपी अगर आपने हमारे चैनल पे नहीं देखी तो आप जाके देखिए, बहुत ही अच्छे कपकेक बन के तैयार होते हैं। इनको देखिए, एक मैंने ले लिया है और इसको ऐसे पीसेस में काट दिया है हमने। इसको हम नीचे लेयर जो बनाएंगे उसमें लगाएंगे। ये देखिए, मैंने ट्रे ले लिया। आप कोई भी जो भी बर्तन आपके पास हो जिसमें डेकोरेट करना चाहते हो उसको ले लें, उसमें नीचे लगा लिया। इसके बाद उसको थोड़ा सा स्पॉन्जी करने के लिए दूध डाल दिया है। अगर आप चाहे कोई भी जूस डालना चाहें तो आप इसमें डाल सकते हैं, जो भी आपका दिल करे। फिर इसके बाद में देखिए सारे फ्रूट्स ले लिए, स्ट्रॉबेरी, दोनों तरह के ग्रेप्स और ये पाइनएप्पल सब ले लिया है इसमें और नीचे सारा लेयर लगा देंगे हम। ये आप अपनी इच्छा के अनुसार जैसा भी आप लगाना चाहे उस हिसाब से लगाएं। देखिए कितना कलरफुल लगने के बाद कितना सुंदर लग रहा है ये हमारा फ्रूट्स का पूरा ट्रे, बहुत ही अच्छा लग रहा है। इसके बाद हमने जो ये custard बनाया है उसको हम इसमें डाल देंगे। जो ड्राई फ्रूट्स थोड़े से अगर आप डालना चाहें तो आप डाल सकते हैं, वो डिपेंड करता है आप पे। और फिर पूरा इसका जो ऊपर का लेयर है पूरा कवर कर देंगे हम इससे। बहुत ही अच्छा बनके custard ये तैयार होगा। आप इसको ज़रूर बनाएं और दूसरों को ज़रूर खिलाएं, आपको तारीफ़ ही तारीफ़ मिलने वाली है।
अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, लाइक करें, शेयर करें और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर बताएं। ये देखिए कुछ हमारे पास जेलीज रखी थी, इसका वीडियो भी मैंने डाला है, आप जाके देखें, बहुत आसानी से बन जाएगी घर पे जेली। जो भी फ्रूट या जो भी सामान आपके पास हो आप उससे ये custard बना सकते हैं अपनी स्वेच्छा के अनुसार। और अच्छे से इसको बनाने के, डेकोरेट करने के बाद इसको फ्रिज में दो घंटे के लिए आप रख दें, थोड़ा ठंडा हो जाएगा तो ये बहुत ही अच्छा लगने वाला है। Okay friends, thank you.